Deeply analysis में आपका स्वागत है दोस्तों। नमस्ते, मैं चितरंजन। दोस्तों मैं आज एक very important tool box Taparia S A forty six का रिव्यू करूंगा। दोस्तों मैंने ये S A forty six socket set को ऑनलाइन अमेजन से खरीदा था। देखिए ये उसका ही बिल है, ये सोलह सौ निन्यानवे रुपये का इनवॉइस कॉपी है। मैंने ये चीज़ को ऑफर के तहत ऑर्डर किया था तो मुझे ये तेरह सौ में मिल गया, यानी मैं सोलह सौ निन्यानवे ही पेड किया था। मुझे अमेजन पे बैलेंस पर चार सौ रुपये कैशबैक मिला। देखिए मैं आपको इसका जो मॉडल है S A forty six का प्राइस दिखा रहा हूँ। एम आर पी इसका है ट्वेंटी टू सेवन नाइन, यानी two thousand two hundred seventy nine rupees. और दोस्तों अमेजन पे जो सेलर हैं वो लोग सोलह सौ निन्यानवे में ये चीज़ बेचते हैं, पर अमेजन की तरफ से जो ऑफर था उसी के हिसाब से मुझे फोर हंड्रेड रुपीज़ कैशबैक मिला। आप अगर कोई भी चीज़ अमेजन से खरीद रहे हो तो ऑफर की तहत खरीदना, आपको हैवी डिस्काउंट मिल जाएगा। देखिए इसका प्राइस कितना ज़्यादा है, पर मुझे ये तेरह सौ में मिल गया, मतलब काफ़ी चिप में मिला। तो इतना अच्छा क्वालिटी जैसे कि TAPARIA का आप ढूंढते फिरोगे इतना प्राइस में नहीं मिलेगा। अगर आप भी ये चीज़ खरीदना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मुझे कमेंट करें। मेरा जो नंबर है उसको आप सेव कीजिएगा, मैं आपके लिए ऑर्डर कर सकता हूं। तो देख लीजिएगा दोस्तों, ये बॉक्स काफ़ी भारी है और पीछे की तरफ देखिए छियालीस piece socket set लिखा है। किस किस चीज़ है इसमें ये सब डिटेल पीछे मेंशन किया गया है, आप देख सकते हो जूम करके, और ये पॉज करके भी आप देख सकते हो। काफ़ी क्वालिटी बॉक्स है दोस्तों, आपको मैं दिखा रहा हूँ। देखिए साइड पे भी ये काफ़ी मतलब काफ़ी क्वालिटी है, हाथ से पकड़ने से भी पता चलता है। इतना डिस्काउंट में पाके मैं बहुत खुश हूँ। अगर आप भी कोई चीज़ खरीदना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कांटेक्ट करें, कमेंट करें। मेरे गाइडलाइंस ही आपको हैवी डिस्काउंट दिला सकता है श्योर। तो दोस्तों इसको बिना लाइट किए खुलते हैं। देखिए ये ऐसे खुलता है, काफ़ी इसका जो ओपन करने का सिस्टम है बहुत अच्छा है। और देखिए ये ओपन कर लिया मैंने, यहाँ पर एक फॉर्म दिया गया है और ऊपर की तरफ बीट सेट है, जैसे कि जो होता है स्टार वाला टोरेक्स बीट, जैसे कि सबसे नीचे का जो लाइन है वो टोरेक्स बीट का लाइन है। T eight, T ten, T पंद्रह, T twenty, T twenty five, T thirty, T forty ऐसा कुछ है। और ऊपर आप जो देख रहे हो H six, S L four, ये सब है फ्लैट वाला जो बीट होता है वो, ये स्टार वाला बीट है, पी एच जो लिखा है और एच फोर लिखा है, एच सिक्स, ये सब एल एन की बीट है। तो दोस्तों तीन टाइप का बीट ऊपर में है। और यहाँ देख लीजिएगा, ये ऊपर जो लाइन में है ये सॉकेट सेट है, ये four M M to fourteen M M तक, जैसे कि आप देख रहे हो इसमें एक रैचिट भी है और ये एक्सटेंशन बार है। देख लीजिएगा, ये छोटा एक्सटेंशन बार है, ये बड़ा एक्सटेंशन बार है और इसमें छोटा छोटा पतला वाला तीन एल की है। और यहाँ जो एक्सटेंशन बार है लगभग चार पाँच जैसा है। देखिए ये छोटा सा है, ये एक लंबा सा स्प्रिंग टाइप का है, ये बैंड हो सकता है, इसको फ्लेक्सिबल एक्सटेंशन बार कहते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये यूनिवर्सल जॉइंट, ये बहुत काम का चीज़ है। ऐसे एरिया में अगर आप, आपका नोट है जहाँ पर आपका हाथ घुसाना मुमकिन नहीं है तो इस एरिया में यूनिवर्सल जॉइंट से काम करा सकते हो। दोस्तों ये रहा रेचिट, ये काफ़ी छोटा दिख रहा है पर काफ़ी क्वालिटी है, मजबूत है। R S two hundred Pulsar में फेयरिंग स्क्रू थ्रोटल का काम इससे आप आसानी से कर सकते हो। दोस्तों ये S A forty six bit set को ज़्यादातर बैटरी वाले यूज करते हैं, वो डायनामो वर्क ज़्यादा करते हैं। डायनामो वर्क में छोटा छोटा बोल्ट नोट लगा रहता है, उसी काम के लिए। और थ्रोटल बॉडी में जो टोरेक्स बीट रहता है उस काम के लिए भी ये बराबर फिट है। सेल्फ मोटर काम के लिए भी ये हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। थ्रोटल बॉडी और फेयरिंग स्क्रू, डायनामो बोल्ट, ये सब आप आसानी से इसमें कर पाओगे। अगर आप बड़ा नोट बोल्ट निकालने के लिए कुछ बड़ा रेचिट चाहिए तो आप कमेंट करें, मैं उसके लिए एक बड़ा रेचिट का रिव्यू करूंगा। दोस्तों ये ट्वेल्व एम एम का सॉकेट है और ये छियालीस पीस टूल किट में तेरह पीस सॉकेट है, जिसमें कि फोर एम एम से लेकर चौदह एम एम तक है और ये मस्त क्वालिटी का है। अगर आप छियालीस बीट सेट ऑर्डर कर रहे हो तो चार कंपनी का ही लेना, एक है टपरिया, दो है फोर्स, तीन डिवाल्ट और एक किंग टोनी। मुझे पहले से ही व्हीकल अच्छा लगता है, इसलिए ज़्यादातर मैं गैरेज में ही अपना टाइम स्पेंड करता हूँ। मैकेनिक से बात करते मुझे अच्छा लगता है, वो लोग भी मुझे खुश होते हैं, पूछते हैं सर आप मैकेनिकल इंजीनियर किए हो क्या, पर ऐसा नहीं है। दोस्तों ये देख लो, इसमें पांच एलन की है पर इसमें मेरा एक एलन की मिला हुआ है। और ये आप देख लीजिएगा, ये यूनिवर्सल जॉइंट है जहाँ पर आपका हाथ नहीं घुसेगा, यहाँ पर ये चीज से आप उस नोट बोल्ट को टाइट कर सकते हो। दोस्तों आर एस टू हंड्रेड में फेयरिंग में दोनों जो बोल्ट रहता है वो अंदर रहता है, वो बोल्ट को निकालने में मुझे लगता है ये सही रहेगा। दोस्तों ये छोटा सा एक्सटेंशन बार देख लीजिएगा, ये पचास एम एम का एक्सटेंशन बार है। आप बड़ा एक्सटेंशन बार भी नीचे है साइड में देख सकते हो, ये बड़ा एक्सटेंशन बार है, ये हंड्रेड एम एम का एक्सटेंशन बार है। दोस्तों इसका क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, लुक भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ इसको रख देते हैं। दोस्तों इसमें जो एक एक चीज़ है जहाँ से निकाले थे वहाँ पे ही रख देना, क्योंकि ये गुम भी हो सकता है, इसलिए कंपनी की तरफ से ये बॉक्स दिया गया है। और ये बॉक्स का क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हो। ये भी एक बिट सेट है, मतलब सॉकेट को घुमाने के लिए। इसको भी आप एक्सटेंशन बार की तरह यूज कर सकते हो। इसके पीछे रैचेट कनेक्ट कर सकते हो दोस्तों। फिलहाल इसको मैं रख देता हूं जहां से निकाला था। तो दोस्तों ये एक्सटेंशन बार की साइड में ये फ्लेक्सिबल एक्सटेंशन बार है। अगर कहाँ पे थोड़ा बेंड होके नट बोल्ट अंदर है तो ऐसे में ये फ्लेक्सिबल एक्सटेंशन बार काम आएगा। दोस्तों ये फ्लेक्सिबल एक्सटेंशन बार को घुमाने के लिए आप रैचेट या टी का यूज ले सकते हो। और ये रहा टी, आप देख लीजिएगा। दोस्तों ये छोटा सा टी क्यूट दिख रहा है, जो जिस काम के लिए बना है उसके हिसाब से हमको यूज करना है। इंजन में जो क्लोच कवर है उसमें एट एम एम बोल्ट लगाए, उसी एट एम एम बोल्ट के लिए आप ये यूज नहीं करना चाहिए। उसके लिए long T eight M M वाला अलग से खरीदना अच्छा रहेगा। दोस्तों इसमें सभी पार्ट्स को टोटल कर देने से छियालीस होता है, इसीलिए इसका model number S A forty six है। अमेजन से कोई भी ऑर्डर प्लेस करने से पहले मुझसे गाइड लेना, मैं आपको पूरा मदद करूंगा ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट दिलाने में। दोस्तों इसमें जो छोटा रेचिट है वो काफी इंपॉर्टेंट है। फेयरिंग निकलते वक्त एक हाथ से ही आप रेचिट यूज करके स्क्रू निकाल सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, बने रहे वीडियो के साथ। इसी तरह की कोई भी चीज को गहराई से जानने के लिए Deeply Analysis को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें। Thank you friends, जय हिंद।